इसमें कुछ लोग जमीन पर बैठे हैं, हजारों कागजों को उलट पुलट कर रहे हैं, उन्हें ठीक ठाक कर रहे हैं, वहाई बलो शर्ट में चश्मा पहने एक व्यक्ती स्टूल पर बैठा है, साथ ही कुछ लोग तैश में हैं और तेज आवाजों में बादचीत कर रहे हैं, उनके बादचीत से मालूम पर रहा है कि स्टूल पर बैठा आदमी बाला घाट डियेम का पीए है, आखी ये माजरा क क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को एक बार देख लिजिए। दर असल ये वीडियो MP के बाला घाट की है, इस वीडियो को कॉंग्रेस MP विंग और कमलनात ने शेयर की है, साथ ही इस वीडियो को शेयर करते हुए, कॉंग्रेस ने जो आरोप लगाए हैं, वो बेहत चौकादेन वाले हैं। कॉंग्रेस ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा है, कि निर्वाचन को कलंकित करते बाला घाट कलेक्टर, मध्य परदेश के बाला घाट जीले के कलेक्टर डॉक्टर गिरिश मिश्रा ने 27 नौवंबर को ही इस ट्रोंग रूम खुलवा कर बिना भेहरतियों को सतर कर चोकन्ना रहे, बीजेपी की करारी हार से बॉखलाई चोरी की ये सरकार और कुछ सरकारी दलाल वोड़ चुराने की फिराक में हैं, कॉंग्रेस के इस वीडियो को शेयर करने के बाद MP में बवाल मचा हुआ है, MP कॉंग्रेस के बाद कॉंग्रेस के दिग्ज नेता कम कमलनात ने भी अपने ट्विटर हैंडल से इसी वीडियो को शियर किया है। इस वारल वीडियो के अधार पर MP कॉंग्रेस ने जो आरवप लगाए हैं वो वाकई चिंता जनक है क्योंकि नियमों के मुताबिक जिस दिन मत गर्ना होती है उसी दिन सबसे पहले पोश्टल बैलेट को खोला जाता है। लिपता के आरोप लगते हैं तो सीधा श्रक वरतमान सरकार पढ़ी जाता है कि गाल मेल का खेल उसी की तरब से खेला जा रहा है। बहराल इस मामले की सच्चाई क्या है वो चुनाओ आयोग जाज के बाद ही तैकर पाएगा। वो भी तब जब वो कॉंग्रेस की शिकायट पर वाजिब एक्शन लेगा। इस ख़बर मस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वन इंडिया हिंदी के साथ। बटाईए ने बोला किसमें बोला इसने बोला इसनों बतारा गया है कि यह जो डान अनबर दो आपकाई